जालें चप्ड़ा कोई मौताज नहीं है क्या वोलते हैं अप लोग नाम को मौताज नहीं है सालेंच कप्ड़ा नामी काफी है बोलो है के नहीं है कर दो निए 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 नि बुली जी ने मुझको सम्मानित किया एक बार नहीं दो बार नहीं कई बार अपने अवार्ड फांक्शन्स में बुला कर तो मैं हृदय से आपको धन्यवाद देते हूं अब ही मेरी बहन का एक भेतरी म्यूजिक अलबम लाउज हुआ है मार्केट में तो प्लीस आप लोग देखे उसको लाइक करें उसको सब्सक्राइब करें उसको यह करते हैं जाज एकरते हैं जाज अली वन जाज अचार लाइन्स राप करती हो मैं मिलावडनी शब्दों में मेरे है सच जो करती में लगता है उनको गलत तराजों में इजद के मुझको यह तोलेंगे जिसम की नुमाईश करती है बोलेंगे ऐसी सोच को करूं मैं फ्लश ये लोग सब जलते और रखते हैं ग्रज बस करते हैं जाज हां करते हैं जाज यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो जाज़ा है और ना सिर्फ मेरी आप बीती बलकि उन तमाम महिलाओं की आप बीती जो रोजाना इस समाज में जाजमेंट का शिकार बनती हैं मैसेज यह है कि जाजमेंट के पिंजरे में हम जब कैद होते हैं तो उस पिंजरे से बाहर कैसे आएं उस पिंजरे के दर्वाजे को लाथ मार कर तो रोजाना हम क्या करें हमें खुद पर सुबर शाम आत्म विश्वास करना होगा लोग हमें रेट करेंगे जज करेंगे हमारी इज़त के धजिया उड़ाएंगे सरयाम मीडिया को बुला बुला के आओ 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 ये देखो ये देखो ऐसा बोलेंगे बावजूद उसके हमें खुद पर विश्वास करना होगा हमें इश्वर पर विश्वास करना होगा और इश्वर कहां बस्ते हैं हमारी भीतर यह message है जी बिल्कुल लेखे, ट्रोल्स हर सेक्टर में होते मीडिया सेक्टर, फिल्म इंडस्ट्री में, कॉर्परेट सेक्टर में, हर जगा ट्रोल्स बस्ते हैं तो उनके साथ हम डील कैसे करें? हमें समझ में आना चाहिए कि वो कौन सी मानसिकता है जो जज करती है, वो मानसिकता से हमें खुद को बचाए रखना है काफी बदलाव आया है आज जब कोई हिरोईन लो कट चोली पहनती है या प्रोवोकिटिव लिबास पहनती है तो उसे वैंप नहीं कहा जाता है उसे भी हिरोईन ही कहा जाता है तो सोच में बदलाव आया है और आप देख सकते हैं कि आज कल कितनी बोल्ड वेब सीरीज ODD प्लाटफोर्म्स पर आ रहे हैं और हम उन्हें देखकर आनंद ले रहे हैं तो समाज में और समाज की सोच में बदलावाया है क्योंकि मैं खुद किड्नी फेलियर से पीडित हुई हूँ इसलिए आज मेरे दिल में उन तमाम कीड्नी पेशिंट्स जो सुबर शाम कीड्नी फेलियर से जूज रहे हैं उनके लिए एक बहुत खास जगा है और मैं चाहती हूँ कि बहुत जल्द मेरा जो एंजियो है प्रकाशम फांडेशन उसके चलते उन तमाम जरूरतमंद किड्नी मरीजों के लिए मैं कुछ करूँ जैसे की फ्री डायलेसिस उन्हें मौाइना करा हूँ ये लोग जाएं तो कहां जाएं कोई ना कोई सामने आए और कहें कि हां हम इनकी देखबाल करने को तयार हैं और मैं चहनती हूँ कि मैं वो कदम उठाओं आवाज बंदर बाजा बन कीजिए असली तो बनना चाहे पर चाइना का नकली तो माल कल था खुशता बहुत आज खुद पर ही है मलाल क्यों मेरे लाज चाप पूच जाके खुद से सवाल जो करता कुछ खुशते तो बेराज मच्ता बवाल यूही ना कलम ये मेरी बेहाल लिखती हूँ थोड़ा सा करवा तभी तो कावज ये शब्दों से मेरे हलाल ये करते हैं जाज, इनकी सोच पर बड़ा है पर्दा जो पर्दा हटा दू तो लगते खलत हैं देखिए मेरे जो शुब चिन तक हैं जो महरबान है, कदर्दान है, जो उसे प्यार करते हैं उनसे मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि आप किसी को जाज ना करें judgment करना बहुत आसन होता है, ये कहना कि अरे ये कैसी दिखती? ये कैसा चलती? ये कैसा बोलती? बहुत आसन होता है जज करना, लेकिन जो judgment जो judgment का victim बनता ये victim बनती जड़ा जाकर उसे पूछो वो कैसा महसूस करते तो मेरे ख्याल से इस समाज को बहतर बनाने के लिए हमारे अंदर सहन शीलता बहुत ज्यादा होनी चाहिए और हमें sensitive बनना चाहिए एक दूसरे के प्रती और जो कोई हमें judge करे हम उसे पूछे अबे तू कहां का तुर्रम खान है तेही अकात क्या है वे हमको judge करने के लिए कौन है तू अपने गिरेबान में जहांकर देख तो यह हमारा रवया होना चाहिए वरना आए दिन कोई ना कोई करें दिप्रेशन का शिकार बन सकता है कोई ना कोई judgment या फ्रिटिसम का शिकार बन सकता है तो इसलिए हमें इंट्रोज को मूत और जवाब देना होगा अधिक तो इसे मनिना या इसे एंगियों को आप अच्छा पूलती है यह तो इसे अगिनी पेश्ट्स के लिए कुछ क करें जरुवत मन्द महीलाओं और बच्चों के लिए कुछ करें और इस समाज को और बहतर बनाएं धनीवाद की आज कि समय में जो फिल्में आ रही हैं अगर आप लोगों की धार्मिक भावनाओं को आहत करते हैं तो इसे मनुरंजन नहीं कहा जा सकता यह खलत है चाहे धर्म कोई भी हो इसलाम हो हिंदू हो इसाई धर्म हो सिख धर्म हो जो कोई भी धर्म हो हमें किसी भी इंसान के धार्मिक भावनाओं को ठेज पहुंचाने का कोई भी हक नहीं बनता तो जो लोग मनुरंजन के नाम पर इस तरह की घटिया घिनोनी हरकत कर रहे हैं उन झाल झाल झाल